Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ बिहार की एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि रमज़ान के दिनों में इफ्तार पे बनती है, जो है चना चूड़ा और कचरी की रेसिपी। चना चूड़ा और कचरी बिहार में बहुत ही फेमस रेसिपी है, वहाँ लोग इसे बहुत पसंद से खाते हैं। आप इसे इफ्तार में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। नॉर्मल दिनों में आप इसे ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं या फिर शाम में स्नैक्स पे भी बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, कोई झंझट भी नहीं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। जैसा कि चना बनाना है तो चना काले चने से बनता है। काले चने को अच्छे से वॉश कर लेना है और इसे रात भर के लिए सोक करने रख देना है। और अगर आप रात भर नहीं रख सकते हैं तो तकरीबन छः से सात घंटे इसे सोक करना होता है। अब हमें कचरी बनाने के लिए दाल को सोक करना है। तो कचरी दो तरह के दाल से बनती है। पहले तो लाल मसूर की दाल लेनी है। तो एक कप मैंने लाल मसूर की दाल ली है और आधा कप इसमें चने की दाल डाली है। तो इसमें जितना आप लाल मसूर की दाल डालिए उससे आधा आपको चने की दाल डालना है। चने की दाल से यह कचरी बहुत ही कुरकुरी और करारी बनती है। और अब इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश कर लेने के बाद इसे दो से तीन घंटे के लिए भिगो देना है ताकि जब इसे ग्राइंड करें तो दाल अच्छे से पिस जाए। और चलिए फ्रेंड्स, अब हम चना बनाना शुरू करते हैं। तो चना बनाने के लिए कुकर का ही यूज़ कीजिए जिससे चना अच्छे से कुक हो जाए। तो कुकर को गर्म होते ही मैंने इसमें दो बड़े चम्मच सरसों तेल डाल लिए हैं। सरसों तेल में चना बनाइएगा, इसका फ्लेवर अच्छा आएगा। तेल को गर्म होते ही इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस करके डालना है, साथ में एक तेज़पत्ता भी डालना है। अब प्याज को हमें लाइट पिंक होने तक फ्राई होने देना है। प्याज का कलर लाइट पिंक हो चुका है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करना है। अब इसमें हमें चने को डाल लेना है और चना डाल लेने के बाद एक से दो मिनट तक इस प्याज के साथ इसे हमें फ्राई करना है ताकि चने का भी जो स्मेल है वो निकल जाए और वो भी अच्छे से भुन जाए। और अब इसमें हमें कुछ मसाले ऐड करने हैं, तो चलिए इसमें मसाले डाल लेते हैं। One tablespoon ginger garlic paste डालना है, वन टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर डालनी है, साथ में इसमें वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाला है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर डाल लेना है, साथ में हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर डाल लेनी है, साथ में हाफ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर डाल लेना है। और अब इसमें मैंने टू टेबल स्पून नमक डाला है। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिए, आप कितना नमक खाना पसंद करते हैं। फ्रेंड्स, इसमें मसाले बहुत कम जाएंगे। ये जो चने बनते हैं बहुत ही हल्के मसाले के बनते हैं। सब मसाले को डाल लेने के बाद चने के साथ एक से दो मिनट तक इसे भूनना है ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाए, उसमें कोई स्मेल ना हो।
और अब लास्ट में एक मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस करके ऊपर से डालना है, साथ में एक मीडियम साइज़ के टमाटर को भी स्लाइस करके डालना है। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स कर लेने के बाद इसमें पानी डालना है और पानी डाल करके फिर इसमें हमें सीटी लगानी है। और अब इसमें एक कप पानी डाल लिया है मैंने। पानी आप अपने अंदाज से देख लें, न पानी बहुत ज़्यादा हो और न कम हो। और अब इसमें सीटी लगा देना है। तो पहले गैस की फ्लेम हाई करके दो से तीन सीटी लगानी है और फिर गैस की फ्लेम लो करके दो से तीन सीटी लगानी है, तब चने अच्छे से कुक हो जाएंगे। सेम उसी तरह से मैंने सीटी लगाई थी, दो से तीन सीटी हाई फ्लेम पे और फिर बिल्कुल लो करके दो से तीन सीटी लगाई थी। और चना बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो बस इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो कच्चा प्याज और टमाटर ऊपर से डाला था वो आपस में मिल जाए। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिल गया है। अब इसमें हमें तीन से चार हरी मिर्चें डाल लेनी है और ये काले चने बनकर तैयार हो चुके हैं जो कि इफ्तार में बनते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ना ज़्यादा मसाला है और ना इसमें पानी है, बस इसे हमें इसी तरह से बनाना है और इसे तैयार कर लेना है। बिहारी स्टाइल चना तो बनकर तैयार हो चुका है और अब हमें चूड़ा फ्राई करना है। तो चूड़ा फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल को गर्म कर लेना है और इसमें नमक डाल लेना है। नमक डालने के बाद इसमें हमें मूंगफली फ्राई करनी है। तो चूड़ा को आप पोहा भी बोल सकते हैं, बिहार में इसे चूड़ा बोला जाता है। तो बस पहले मूंगफली को दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई करना है।
Friends.
मूंगफली ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे डालें वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। चूड़े के साथ मूंगफली को फ्राई करने से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। बस मूंगफली को गोल्डन होने तक ही फ्राई करना है, इसे ज़्यादा डार्क मत फ्राई कीजिएगा वरना ये कड़वा हो जाएगा। और हाँ, गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रहेगी, ज़्यादा हाई फ्लेम भी नहीं होगा। और अब इसी तेल में हमें चूड़े को फ्राई करना है। तो एक कप चूड़ा लिया है मैंने और इसे डाल लिया है। अब गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई करेंगे और अब इसमें मैंने काली मिर्च पाउडर भी डाला है और बस इसे फ्राई करते जाएंगे और आप देखेंगे कि चूड़ा अच्छे से फूलने लगेगा और बिल्कुल हल्का हो जाएगा। ये देखिए चूड़ा बिल्कुल हल्का हो चुका है। एक से दो ही मिनट लगेगा और चूड़ा अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और अब इसमें तली हुई मूंगफली डाल लेनी है। और ये देखिए फ्रेंड्स, चना के साथ खाने वाला चूड़ा भुनकर तैयार हो चुका है। और चलिए अब हमें कचरी बनाना है। तो कचरी के लिए दाल अच्छे से सोख हो चुका है। तीन से चार घंटे के लिए मैंने इसे छोड़ दिया था। अच्छे से वॉश कर लेने के बाद अब इसमें चार से पाँच हरी मिर्च डाल लेनी है, चार से पाँच लहसुन की कलियां डालनी है। अब इस दाल को लहसुन और हरी मिर्च के साथ ही ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लेना है।
इसमें थोड़ा भी पानी नहीं डालना है, बिना पानी के इसे ग्राइंड करना है, दरदरा पीसना है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है। और ये देखिए बिना पानी के ये कितने अच्छे से दरदरा पिस गया है। तो इसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस दाल को बिल्कुल दरदरा रखना है, इसका बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। अगर इसको पीसते टाइम कोई दिक्कत आए तो आप पानी के छींटे डालें और तब इसे ग्राइंड कर लें। और दाल को मैंने दूसरे टिफ़िन में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसे आप बना करके फ्रिज में डालें और दो से तीन दिन तक यूज़ कर सकते हैं। और अब इस दाल में डालना है साबुत ज़ीरा, कलौंजी और अजवाइन। इन तीनों चीज़ों से इस कचरी का टेस्ट बहुत ही औसम आता है, इसका फ्लेवर बढ़ जाता है। और अब इसमें डालना है नमक, साथ में एक मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से स्लाइस करके डालना है। आप जितना दाल लें उससे डबल आपको प्याज डालनी है। अब बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल लेना है और अब इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। कचरी बनाने के लिए ये परफेक्ट दाल बनकर तैयार हो चुका है। आप चाहें तो इसमें एक पिंच हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं, वो ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए आप कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। बस तेल अच्छा गर्म होना चाहिए, मीडियम टू हाई फ्लेम होनी चाहिए। और बस इस तरह से तीन फिंगर पे आपको दाल को लेना है और इसमें डालते जाना है। आप इसे उठाएं और तीन फिंगर पे इस तरह से फैलाएं और फिर इसे तेल में डालते जाएं और दो से तीन मिनट लगेगा, ये कचरी बनकर तैयार हो जाएगा। जैसे ही कचरी के एक साइड में अच्छा सा गोल्डन कलर आने लगे, इसे फ्लिप कीजिए और फिर दूसरे साइड इसे फ्लिप करके इस तरह से फ्राई कीजिए। कचरी जैसे फ्राई होने लगेगी ये बहुत ही अच्छे से तैरने लगेगा, ये बिल्कुल हल्की हो जाएगी। और आप देख सकते हैं ये तेल के ऊपर किस तरह से तैरने लगा है। तो बस एक से दो मिनट लगेगा और ये कचरी बनकर तैयार हो जाएगा। बस ये देखिए फ्रेंड्स, इसे इतना ही फ्राई करना है, ज़्यादा डार्क नहीं करना है। और बस इसे अब निकाल लेना है। इस कचरी को आप शाम में स्नैक्स में भी बना सकते हैं, चाय के साथ ये बहुत ही बेहतरीन लगती है। और फ्रेंड्स ये देखिए हमारी बिहारी स्टाइल कचरी बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए इसे अब हम फटाफट निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो इस कचरी को आप एक बार रमज़ान में Iftar पे ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए हम सर्व कर लेते हैं चना, चूड़ा और कचरी को। इन तीनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही बेहतरीन होता है। बिहार में इसे ज़रूर बनाया जाता है Iftar में। ये देखिए कितनी कुरकुरी और करारी कचरी बनकर तैयार हो चुकी है। तो चना के ऊपर कुछ गार्निशिंग कर लेते हैं हम। इसके ऊपर हमें डाल लेना है बारीक कटा हुआ खीरा, बारीक कटी हुई प्याज। आपके पास जो भी है, या प्याज है या फिर खीरा है, जो भी है आप चने के ऊपर डालें और सर्व करें। अगर आपके पास खीरा या गाजर या फिर मूली नहीं है तो आप सिर्फ इस चने को प्याज के साथ भी सर्व कर सकते हैं। प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च डालिए और ऊपर से इसमें नींबू निचोड़िए और देखिए क्या ज़बरदस्त टेस्ट आएगा इस चने का।
फ्रेंड्स, मुझे पर्सनली ये चना स्प्राउट्स के साथ खाना बहुत पसंद है, क्योंकि चना खुद भी हेल्दी होता है और स्प्राउट्स भी हेल्दी है, तो मुझे चना स्प्राउट्स के साथ खाना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको बिहार की ये रेसिपी चना चूड़ा और कचरी की? तो एक बार इसे आप इफ्तार पे ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट कर कर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।